Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से CTET से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग NCERT book class 7 science यानी विज्ञान का लेसन नंबर 13 गति एवं समय को पढ़ेंगे। इस वीडियो से पहले लेसन नंबर 12 तक के वीडियोस बन चुके हैं। अगर आप CTET पेपर 2 गणित और विज्ञान की तैयारी कर रहे हैं तो उन वीडियोस को जरूर देखिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए आज का पाठ स्टार्ट करते हैं। पाठ का नाम है गति एवं समय। यहाँ देखा जाए तो पहला शब्द है गति। गति क्या होता है? तो जनरल रूप से एक एग्जाम्पल मैं देता हूं। जैसे अभी 10 बजे आप किसी स्थान पे बैठे हैं, फिर 11 बजे देखा जाता है किसी और स्थान पे बैठ जाते हैं। तो किस तरीके से दूसरे स्थान पे गए? तो गति के द्वारा दूसरे स्थान पे गए, या तो पैदल गए होंगे, नहीं तो गाड़ी से गए होंगे। यानी दोनों का तुलना किया जाए तो पैदल गए होंगे यानी मंद गति से गए हैं, गाड़ी से गए हैं यानी तीव्र गति से गए हैं। अब यहाँ पे दूसरा शब्द आया समय, तो समय का भी हमने चर्चा कर दिया। कैसे 10 बजे यहाँ थे, 11 बजे वहां पहुंचे, यानी एक घंटे में आप वहां पहुंचे, तो ये क्या हो गया? ये समय हो गया। दोनों को कॉम्बिनेशन लेके इस लेसन में बताया गया है कि समय और गति कैसे ये एक दूसरे से कोरिलेटेड है, कैसे इसे एक दूसरे से समझना है, इसके बारे में इस पाठ में बताया गया है। तो चलिए पहला हम टॉपिक उठाते हैं, गति ही पहला टॉपिक है हमारा। किसी वस्तु की गति किसी सरल रेखा के अनुदिश, यानी किसी वस्तु की गति कैसी हो सकती है तो वो किसी सरल रेखा के अनुदिश हो सकती है। सरल रेखा यानी एक सीधी रेखा के अनुदिश हो सकती है। अगर हमें सीधा जाना है तो ये सीधी रेखा यानी सरल रेखा के अनुदिश हो सकती है, या वर्तुल हो सकती है यानी वृत्ताकार हो सकती है, यानी हम गति वृत्ताकार भी कर सकते हैं, अथवा आवृत्ति हो सकती है। आवृत्ति मीन्स ऐसे ऐसे जाके फिर मतलब तिरछा गया फिर ऐसे जाके। इसके आवृत्ति के बारे में हम चर्चा करेंगे, आवृत्ति पे बहुत सारी चर्चाएं हैं, तो ये आवृत्ति हो सकती है। इसका अगला पॉइंट है गति मंद अथवा तीव्र हो सकती है। तो ये डिपेंड करता है कि किस द्वारा जा रहे हैं, किस तरीके से जा रहे हैं। अगर दोनों में तुलना किया जाए तो वो मंद, एक मंद हो जाएगी और एक तीव्र हो जाएगी। तो यही लिखा गया है गति मंद अथवा तीव्र हो सकती है। दूसरा पॉइंट है चाल। किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को हम उस वस्तु की चाल कहते हैं। याद रखिएगा, किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में यानी एकांक जो समय होता है उसमें, समय हमने पहले भी समझा है कि वही एकांक समय में तय की गई दूरी को, यानी जिस समय में उन्होंने उस दूरी को तय किया, दूरी को हम उस वस्तु की, हम उस वस्तु की क्या कहते हैं, चाल कहते हैं। तो अगर चाल निकालना होगा तो देख लीजिएगा, ऊपर में आपका होता है तय की गई कुल दूरी, नीचे में हो जाएगा आपका लिया गया कुल समय, यानी कितना दूरी ऊपर में लिख देंगे टोटल दूरी, और नीचे में टोटल समय लिख देंगे और काट के आप अपना आंसर निकाल सकते हैं। तो यही चाल का आपका परिभाषा भी है। इसके आगे लिखा गया 100 मीटर दौड़ में यह निर्णय करना सरल होता है किसकी चाल अधिकतम है। 100 मीटर अगर दौड़ होता है तो उसमें यह निर्णय लेना आसान होता है कि किसकी चाल अधिकतम है। जो धावक 100 मीटर दूरी तय करने में सबसे कम समय लेता है उसकी चाल अधिकतम होती है। ये भी पॉइंट आप जानते ही होंगे। वैसे भी दौड़ होता है, गांव में भी होता है, तो 100 मीटर के दौड़ हो रहा है तो उसमें जो सबसे कम समय ले, लेगा वो सबसे पहले पहुंचता है। तो वही क्या हो जाएगा, उसकी चाल क्या हो जाएगी, सबसे अधिक हो जाएगी, क्योंकि बहुत तेजी से दौड़ेगा तो उसकी चाल भी बहुत तेज हो जाएगी, कम समय में ज़्यादा दूर दौड़ता है वो। इसके बाद लिखा गया है कोई कार बिरले ही एक घंटे तक किसी नियत चाल यानी समान गति से चलती है। देखा जाए तो कोई कार बिरले ही कभी रेयर केस में ही एक घंटे तक किसी नियत चाल यानी समान गति से चलती है। तो ये तो देखा जाए तो कार आप लोग भी चलाते होंगे, तो कार क्या होता है कि बहुत तेजी से चलती है, कभी धीमा चलती है, तो देखा जाए तो एक समान गति से कभी रेयर केस में ही चलती है। वास्तव में वह धीमी चाल से गति आरंभ करके अपनी चाल बढ़ाती है। देखा जाए तो पहले बंद रहती है गाड़ी, तो फिर स्टार्ट करते हैं, कोई धीरे धीरे तेज करते हुए आगे आप बढ़ते हैं। तो वास्तव में चाल की जो चाल है वो कार की औसत चाल है। वास्तव में जो कार की चाल जो होती है वो उसकी औसत चाल होती है। अब हम बात कर लेते हैं चाल, तो तय की गई कुल दूरी बटे लिया गया कुल समय, तो यही आपका चाल होता है। औसत भी ऐसे ही निकालते हैं, ऊपर में टोटल लिख देते हैं, नीचे में जितनी संख्या होती है उसे भाग देते हैं। उसी तरह ये भी है, चाल में क्या करते हैं, दूरी ऊपर लिख दिए हैं और नीचे में कुल समय हो गया है। अब इसमें निकालना होता है, यहाँ पे आप देख लीजिएगा चाल ऐसे निकाल लिए। अब मान लीजिए समय निकालना है, तो समय को देखिए यहाँ पे ये समय है, ये दूरी हो गई, ये चाल हो गई। इसको लिखना होगा तो पहले हम चाल लिख देंगे, फिर क्या लिखेंगे, ऊपर में हो जाएगा आपका दूरी और नीचे में क्या हो जाएगा आपका दूरी बटे समय। तो ये हो जाता है। अब हमको ये निकालना है, समय निकालना है, यानी ये पॉइंट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, तो जाहिर सी बात है समय यहाँ चला जाएगा और चाल क्या हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा। वही लिखा गया है, समय बाहर निकल गया है और दूरी ऊपर हो गया और चाल नीचे हो गया। अब हमें ये कहना हो कि दूरी निकालना हो, यानी ऊपर वाला निकालना हो तो कैसे निकलेगा, तो समय और चाल क्या हो जाएगा, चाल गुणे समय हो जाएगा आपका क्या, दूरी। क्योंकि ये यहां जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये गुणा में चला जाता है और यहाँ बटा एक हो जाएगा तो इससे एक से दूरी में गुणा हो जाएगा, तो एक में दूरी गुणा की जाए तो वही दूरी ही हो जाता है, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुणे समय। तो इसे समझ के रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन इससे आता है तो उसे इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या लिखा गया है। अगला है असमान तथा एक समान, दो शब्द आए हैं। यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश गति करने वाली वस्तु की चाल परिवर्तित होती रहती है तो उस वस्तु की चाल असमान कही जाती है। यह भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए कि यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश गति करने वाले, एक सरल रेखा यानी एक सीधी रेखा है, इस पे आ, कोई गति करने वाली कोई वस्तु है तो गति एक सरल रेखा में कर रही है, अनुदिश गति करने वाली वस्तु की चाल परिवर्तित होती है, यानी चाल में चेंजिंग आता है, यानी एक सरल रेखा पे चल रही है, अब यहाँ पे इतना स्पीड से चली, फिर आगे देखा जाए तो कम स्पीड हो गया, फिर आगे देखा जाए तो तेज स्पीड हो गया, तो उसमें चाल परिवर्तित होती रहती है, तो वो उस वस्तु की क्या, वस्तु की चाल क्या कहलाएगी, असमान कही जाती है। तो उस वस्तु की चाल असमान कही जाती है। किसी सरल रेखा के अनुदिश वस्तु की नियत चाल से, नियत चाल यानी कोई भी चेंजिंग नहीं होता, नियत चाल से गति एक समान गति कहलाती है। नियत चाल जब भी शब्द यहां याद रख कर लीजिए, नियत चाल से अगर गति करती है तो एक समान गति कहलाती है। इस स्थिति में औसत चाल वही है जो वास्तविक चाल है। तो इस स्थिति में क्या होगा, औसत चाल वही होगा जो वास्तविक चाल है, यानी जिस चाल से वो चल रही है तो वही उसका वास्तविक चाल भी हो जाएगा, औसत चाल भी वही होगा, सेम होगा, क्योंकि उसमें चेंजिंग हो ही नहीं रहा। अब हम बात कर लेते हैं काल अंतराल के बारे में। बुजुर्ग केवल छाया देखकर दिन के समय का अनुमान लगा लेते थे। ये क्यों लिखा गया है? इसलिए लिखा गया है कि अगर CTET में पूछ दिया जाए कि पहले के जो बुजुर्ग थे डैश डैश का अनुमान लगा के दिन के समय का अनुमान लगा, डैश डैश का उपयोग करके या देखकर दिन के समय का अनुमान लगा लेते थे, तो उसका आंसर होगा छाया देखकर दिन के समय का अनुमान लगा लेते थे। समय की माप से हमारा तात्पर्य तात्पर्य काल अंतराल की माप से है। समय की माप से हमारा तात्पर्य क्या है? काल अंतराल की माप से है। ये शब्द याद रखिएगा, किससे है? वो काल अंतराल की माप से है। बोलचाल में जब हम समय मापने के लिए किसी घड़ी के उपयोग के बारे में चर्चा करते हैं तब हमारा अभिप्राय काल अंतराल का मापन ही होता है। क्या होता है? काल अंतराल का मापन ही होता है। अब हम बात कर लेते हैं निश्चित अंतराल के बारे में। काल अंतराल याद हो गया आपको कि बोलचाल में जब भी हम समय मापने के लिए घड़ी के उपयोग के बारे में चर्चा करते हैं तो हमारा अभिप्राय किससे होता है? काल अंतराल के अभिप्राय से होता है। अब निश्चित अंतराल क्या होता है? तो ये होता है प्रकृति में बहुत सी घटनाएं निश्चित अंतरालों के पश्चात स्वयं दोहराती है। जैसे एक अमावस्या यानी नौ चंद्र से अगली अमावस्या के बीच के समय की माप माह के रूप में की गई है। किस रूप में की गई है? माह के रूप में की गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है, दो चीजें इंपॉर्टेंट है। एक तो निश्चित अंतराल के एग्जाम्पल के रूप में पूछ देगा, नहीं तो ये भी पूछा जा सकता है कि एक अमावस्या यानी नौ चंद्र से अगली अमावस्या के बीच की समय की माप को डैश डैश के रूप में कहा जाता है। तो किस रूप में कहा जाता है? तो माह के रूप में कही गई है या माह के रूप में की गई है। इसके आगे लिखा गया है एक वर्ष उस समय के लिए नियत किया गया जितने समय में पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करती है। यह भी इंपॉर्टेंट लाइन है, याद कर लीजिए। एक वर्ष उस समय के लिए नियत किया गया जितने समय में पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा करती है। कितना परिक्रमा करती है? तो एक परिक्रमा करती है। तो इसे हम क्या कहते हैं? निश्चित अंतराल का एक एग्जाम्पल है, नोट कर लीजिएगा, इसे पूछा जा सकता है आपका CTET में। अगला है घड़ियां। समय मापने की सबसे सामान्य युक्ति घड़ियां ही है। सभी घड़ियों में आवृत्ति गति का उपयोग किया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सभी जो घड़ियां होती है उसमें किसका उपयोग किया जाता है, किस गति का उपयोग किया जाता है, को आवृत्ति गति का उपयोग किया जाता है। आवृत्ति गति का उपयोग किसमें होता है? तो घड़ियों में होता है। आवृत्ति गति एक आवृत्ति गति का एक चिर परिचित उदाहरण सरल लोलक है, याद रखिएगा ये भी। आवृत्ति गति का एक चिर परिचित उदाहरण क्या है? सरल लोलक है। अब हम चर्चा करेंगे सरल लोलक क्या होता है। सरल लोलक धातु के छोटे गोले अथवा पत्थर के टुकड़े को किसी दृढ़ स्टैंड से धागे धागे होना चाहिए यहाँ पे, धागे द्वारा निलंबित करके बनाया जा सकता है। धातु के गोले को लोलक का गोलक कहते हैं। धातु का जो गोले को हम लोग क्या कहते हैं, धातु का जो गोले होता है को लोलक का गोलक कहते हैं। इसे भी याद रखिएगा, धातु के गोले को लोलक का गोलक कहते हैं। जैसे में करना कुछ नहीं होता है, जैसे में हम बता दें कि एक स्टैंड ले लीजिए, स्टैंड पे ऐसे करके फिर यहाँ पे एक ये सपोज कीजिए धागा है, धागा में एक पत्थर को हम बांध देते हैं, तो ये उसके बाद इसको धक्का दीजिएगा तो ये क्या होता है, दोलन करता है, यहाँ जाएगा फिर यहाँ जाएगा। अब इसको ए बी स्थान देके इस स्थान से इस स्थान पे कैसे होता है आवर्तकाल, इसी से हम लोग समझेंगे। तो इतना स्टेप में समझ जाइए कि ये क्या है। को बीच में रहेगा, ऐसे धक्का देंगे तो ए स्थान पे जाएगा फिर बी स्थान पे जाएगा। तो ये इसी को हम लोग लोलक के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं, आगे चर्चा करते हैं आवृत्ति अथवा दोलन गति। जब लोलक के गोले को धीरे से एक ओर ले जाकर मुक्त करते हैं, यानी एक तरफ ले गए फिर मुक्त कर दिए, तो इधर उधर गति करना आरंभ कर देता है। सरल लोलक की यह गति आवृत्ति अथवा दोलन का एक उदाहरण है। यानी जैसे हमने बनाया था सरल लोलक, ये हो गया आपका स्टैंड, फिर हमने यहाँ पे ऐसे खींचा था, फिर यहाँ पे हमने एक पत्थर को बांधा था, फिर ये पत्थर यहाँ इस स्थान पे ले जाकर हमने छोड़ा, को ये क्या होगा, यहाँ से स्टार्ट हुआ, फिर यहाँ हमने खींच के छोड़ दिया, तो फिर ऐसे ये आएगा फिर जाएगा, आएगा जाएगा, यही करता है ये।
तो उसी को हम लोग क्या करते हैं, आवृत्ति अथवा दोलन गति कहते हैं, या उसका एक उदाहरण है। अब हम बात कर लेते हैं आवर्तकाल के बारे में। जब लोलक का गोलक, गोलक को छोड़ते समय इसे धक्का नहीं लगाना चाहिए, याद रखिएगा एक बार छोड़ दिए तो धक्का नहीं लगाना है। एक चरम स्थिति ए से, मान लीजिए यहां पे ए है, को ए से दूसरी चरम स्थिति बी पर तथा बी से ए पर, यानी यहां से यहां गई फिर यहां वापस आ गई, तो आ जाता है, तो लोलक एक दोलन पूरा करता है। मान लीजिए यहां से यहां गया फिर यहां आ गया, तो ये क्या करेगा, एक दोलन पूरा करता है। सरल लोलक एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का आवर्तकाल कहते हैं। यानी जितना भी इसमें समय ले ले, यहाँ गया फिर वापस यहाँ आया रिटर्न, तो इसमें जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का आवर्तकाल कहते हैं। तो नोट कर लीजिए इसे भी, आवर्तकाल से भी क्वेश्चन भी आता है, तो इसे आराम से आप हल कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं क्वार्ट्ज घड़ी के बारे में, जो आजकल अधिकांश आपने देखा होगा। क्वार्ट्ज घड़ी आजकल अधिकांश घड़ियों में एक या दो सेलों वाले विद्युत परिपथ होते हैं। इन घड़ियों को क्वार्ट्ज घड़ी कहते हैं। इनके द्वारा मापा गया समय पहले उपलब्ध घड़ियों द्वारा मापे गए समय से अधिक यथार्थ होते हैं। तो इसमें होता क्या है, आजकल अधिकांश घड़ियों में एक या दो सेलों वाले विद्युत परिपथ होते हैं और इसे हम क्या कहते हैं, क्वार्ट्ज घड़ी के नाम से जानते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मात्रक के बारे में। समय का मूल मात्रक क्या है, याद रखिएगा, CTET में पूछा गया प्रश्न है कि समय का मूल मात्रक आपका सेकंड है। इस इसका प्रतीक क्या है, एस है। समय के बड़े मात्रक मिनट जिसे एम I N लिखते हैं तथा घंटा जिसे एच लिखते हैं। चूंकि चाल चूंकि चाल क्या होता है, दूरी बटे समय है। चाल क्या होता है, दूरी बटे समय है, अतः चाल का मूल मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड। क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। इन्हें अन्य मात्रकों जैसे आप लिख सकते हैं, इसको किस नाम से और लिख सकते हैं, आप यहां पे लिख सकते हैं मीटर प्रति मिनट, किलोमीटर प्रति घंटा में इसे दर्शा सकते हैं। इसके आगे लिखा गया है में भी व्यक्त किया जा सकता है। आपको याद रखना चाहिए कि सभी मात्रकों के प्रतीकों को एक वचन में लिखा जाता है। याद रखिएगा कि इसे किस में लिखा जाता है, एक वचन में लिखा जाता है। उदाहरण के लिए हम 50 किलोमीटर लिखते हैं, ना कि 50 KMS। KMS नहीं लिखते हैं, किलोमीटर ही हम लोग लिखते हैं, तथा अथवा सीएम लिखते हैं, ना कि सीएमएस। सीएमएस नहीं लिखते हैं, सीएम लिखते हैं हम लोग, ये लिखते हैं, ठीक है, ये नहीं लिखेंगे, ये भी इसमें एस नहीं लगाते हैं, डायरेक्ट जो होता है वही लिखते हैं। आवश्यकता के अनुसार समय के विभिन्न मात्रकों का उपयोग किया जाता है, जैसे उम्र को वर्षों में, उम्र किस में लिखा जाता है, वर्ष में, और जो दो, अच्छा एक चीज और इसमें इंपॉर्टेंट हमने इसको लिखा गया है, और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसे आप दर्शा सकते हैं, जैसे जब बहुत लंबी दूरी हो तो उसे किस नाम से नापते हैं, तो ये सारी चीज आगे आपको पढ़ना है। फिलहाल यहाँ उम्र वगैरह में दिया था जो हमने बताया आपको। और एक और चीज इसमें लिखा गया था जो अब हम पढ़ने जा रहे हैं, जोर से अगर दो हज़ार एक, 2001 कहते हैं कि पुकारने में लगा समय लगभग एक सेकंड होता है। 2001 अगर जोर से आप पुकारते हैं तो इसमें लगा समय कितना होता है, को एक सेकंड होता है। आप प्रैक्टिस करके देखिए, एक सेकंड लगेगा। चलिए आगे हम देखते हैं नाड़ी स्पंदन। किसी सामान्य स्वस्थ युवा की विराम की स्थिति में नाड़ी एक मिनट में बहत्तर बार अथवा 10 सेकंड में कितनी कितने बार लगभग ये स्पंदन करती है यानी धड़कती है, तो 10 सेकंड में लगभग 12 बार स्पंदन ही करती है यानी धड़कती है। तो इसे भी नोट कर लीजिए। अब हम बात कर लेते हैं गैलीलियो गैलीली के बारे में। इस खोज के विषय में एक रोचक कहानी है कि किसी दिए गए लोलक का आवर्तकाल नियत होता है। किसी भी दिए गए लोलक का आवर्तकाल क्या होता है, नियत होता है। अपने सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली जो पंद्रह सौ चौसठ से सोलह सौ बयालीस ईस्वी में थे, का नाम सुना होगा। कहा जाता है कि एक बार गैलीलियो गिरजाघर में बैठे थे। उन्होंने यह देखा कि छत से जंजीर द्वारा लटका कोई लैंप एक ओर से दूसरी ओर धीमी गति कर रहा है। उन्हें यह पाकर आश्चर्य हुआ कि लैंप के एक दोलन पूरा करने के अंतराल में उनकी नब्ज यानी स्पंद धड़कन की संख्या हर बार समान होती है। गैलीलियो ने अपने परीक्षण को सत्यापित करने के लिए विभिन्न लोलकों के साथ प्रयोग किया। उन्होंने पाया कि किसी दी गई लंबाई, यहाँ पे नोट कीजिएगा, किसी दी गई लंबाई का लोलक सदैव एक दोलन पूरा करने में समान समय लेता है। ये उसके लंबाई पे डिनोट करता है कि कितना लंबा उसका लोलक तैयार हो रहा है, मतलब कितना लंबा उसका रस्सी लग रहा है। तो वो दोलन जब पूरा करता है तो समान समय में पूरा करता है। इस प्रेक्षण ने लोलक, लोलक युक्त घड़ियों के विकास को एक नई दिशा प्रदान की। कमानी युक्त घड़ियां और कलाई की घड़ियां लोलक युक्त घड़ियों का परिष्कृत रूप थी। जब लोलक वाली घड़ियां प्रचलित नहीं हुई थी तब संसार के विभिन्न भागों में समय मापन समय मापन के लिए बहुत सी युक्तियों का प्रयोग किया जाता था। जैसे में देखा जाए तो क्या क्या हो सकता है, तो जैसे में आपका था धूप घड़ी, जल घड़ी, रेत घड़ी, इस प्रकार की युक्तियों के उदाहरण है। तो ये पूछा जा सकता है, इसीलिए डाला गया कि बहुत पहले किस तरह की घड़ियों को इस्तेमाल किया जाता था। तो धूप घड़ी, अब धूप घड़ी कहाँ है, तो जंतर मंतर नई दिल्ली में आप धूप घड़ी जाके देख सकते हैं, वहाँ धूप कैसे आता था उस तरीके से वो लोग अनुभव कर लेते थे। रेत घड़ी ये है आपका, रेत उसमें डाल दिया जाता था, धीरे धीरे रेत नीचे गिरता हुआ जाता था, उसके अनुसार वो समय का देख लेते थे, समय वो लोग देख लेते थे। इसके बाद है जल घड़ी, तो ये जल घड़ी है आपका, तो इसमें डाल दिया गया वो आपका घूमते रहेगा, तो इस तरीके घड़ी को जल घड़ी के नाम से जानते हैं। तो ये उदाहरण है जो पहले इस्तेमाल किया जाता था प्राचीन काल में प्रयुक्त समान मापन की कुछ युक्तियां। अब हम बात कर लेते हैं पृथ्वी की कक्षा के बारे में। उपग्रहों को पृथ्वी की कक्षा में प्रमोचित, प्रमोचित का दूसरा अर्थ होता है छोड़ना, को प्रमोचित करने वाले रॉकेट प्रायः 8 किलोमीटर प्रति सेकंड तक की चाल प्राप्त कर लेते हैं। इसके विपरीत कछुआ केवल 8 सेंटीमीटर प्रति सेकंड लगभग की चाल से चल सकता है। कछुआ कितना चलता है, कैसे चलता है, तो ये पूछा जा सकता है। तो कछुआ आपका चलता है 8 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की चाल से चल सकता है। और रॉकेट अगर हम लोग छोड़ते हैं, पृथ्वी की कक्षा में छोड़ते हैं या प्रमोचित करते हैं कोई भी उपग्रह को, तो उससे के लिए कितना चाल प्राप्त करते हैं वो 8 किलोमीटर प्रति सेकंड। नोट करके रखिएगा कितना चाल ये प्राप्त करते हैं, 8 किलोमीटर प्रति सेकंड। अब हम बात कर लेते हैं विशिष्ट घड़ियों के बारे में। उपलब्ध घड़ियों द्वारा मापा जा सकने वाला सबसे कम समय अंतराल एक सेकंड है। तथापि तथापि जब ऐसी विशिष्ट घड़ियां उपलब्ध हैं जो एक सेकंड से छोटे समय अंतरालों को माप सकती है, इसमें से कुछ घड़ियां एक सेकंड के 10 लाखवें भाग, कितना भाग, 10 लाखवें भाग, और यहां तक कि एक अरबवें भाग तक के समय अंतराल को माप सकती है। देख लीजिए Science कितना आगे बढ़ा हुआ कि अरबवें भाग तक के समय अंतराल को माप सकती है। आपने माइक्रोसेकंड तथा नैनो सेकंड जैसे शब्द सुने होंगे। एक माइक्रोसेकंड सेकंड का 10 लाखवां, ये भी नोट कर लीजिए, एक माइक्रोसेकंड का 10 लाखवां भाग होता है। एक नैनो सेकंड सेकंड का एक अरबवां भाग होता है। इतने छोटे समय अंतरालों को जो घड़ियां मापती है उनका उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधानों के लिए किया जाता है। किसमें उपयोग होता है? तो वैज्ञानिक अनुसंधानों में इसका उपयोग होता है। खेलों में जिन समय मापने की युक्तियों का उपयोग होता है वे सेकंड के 10वें अथवा 100वें भाग तक के समय अंतराल मापती है। खेल में कितने कैसे उपयोग होता है वो वो एक सेकंड के 10वें अथवा 100वें भाग तक के समय अंतराल को माप सकती है। इसके विपरीत ऐतिहासिक घटनाओं के समय समयों को शताब्दियों अथवा सहस्त्र शताब्दियों में व्यक्त किया जाता है। तारों अथवा ग्रहों की आयु को प्रायः अरबों वर्ष में व्यक्त करते हैं। किसमें करते हैं? तारों और ग्रहों की अरबों वर्षों में। और ऐतिहासिक घटनाओं को किसमें करते हैं? शताब्दियों और सहस्त्र शताब्दियों में करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं ऑडो और स्पीडोमीटर का। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पूछा भी गया CTET में। ऑडो और स्पीडोमीटर ऑप्शन था।
तो वाहन के द्वारा तय की गई दूरी मापने को पथ मापी या ऑडोमीटर, दोनों नाम याद कर लीजिए। दिया गया था ऑडोमीटर ही, पथ मापी नहीं दिया गया था, ऑडोमीटर ही दिया गया था। तो वाहन के द्वारा तय की गई दूरी, दूरी किसको मापने के लिए उपयोग होता है? दूरी मापने के लिए पथ मापी यानी ऑडोमीटर का उपयोग करते हैं या कहते हैं। चाल मापी यानी स्पीडोमीटर, चाल यानी स्पीडोमीटर जो स्पीड मापता हो, तो इसके द्वारा वाहन की चाल मापी जाती है। इनमें से किसी एक मीटर के कोने पर कार का डैशबोर्ड पर अगर देखा जाए, कार के डैशबोर्ड पे वो किलोमीटर प्रति घंटा लिखा होता है। क्या लिखा होता है? किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पे पूछा क्या गया था कि ऑडोमीटर का उपयोग किसमें किया जाता है या दूरी मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। वहां ऑप्शन था ऑडोमीटर, एक था स्पीडोमीटर। लोग इसी में फंस गए थे कि दूरी मापने के लिए हम ऑडोमीटर यानी पथ मापी का उपयोग करते हैं, स्पीड यानी चाल मापने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम लोग, स्पीडोमीटर का उपयोग करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं समय अंतराल की माप के बारे में। भारतवर्ष के समय अनुरक्षण सेवा नई दिल्ली की राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला द्वारा प्रदान की जाती है, जहां जिन घड़ियों का उपयोग किया जाता है वे समय अंतराल की माप एक सेकंड के 10 लाखवें भाग की यथार्थता के साथ कर सकती है। संसार की सर्वाधिक यथार्थ घड़ी संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रीय मानक एवं प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा विकसित की गई है। यह घड़ी 2 करोड़ वर्ष तक चलते रहने के पश्चात एक सेकंड तेज अथवा मंद होगी। इतना करोड़ चलने के पश्चात क्या होगी? एक सेकंड तेज अथवा मंद होगी। इतना करोड़ वर्ष चलने के बाद कितना होगी? एक सेकंड तेज अथवा मंद होती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट था, जो लेसन के लास्ट में था उसे भी हमने आपको दे दिया। अब हम बात कर लेते हैं दूरी समय ग्राफ के बारे में। ये भी लिखा हुआ था, तो हमने सोचा कि आपको बहुत सारे के माप के तरीके आपको दिखा दे, कम से कम ये भी आप समझ जाए। ये थोड़ा मैथ से संबंधित है लेकिन समझना जरूरी है। दूरी समय ग्राफ, वस्तुओं की गति को उनके दूरी समय ग्राफ द्वारा चित्रात्मक रूप से प्रस्तुत किया जा सकता है। नियत चाल से गति करने वाली वस्तु की दूरी समय ग्राफ एक सरल रेखा होता है। क्या होता है? एक सरल रेखा होता है। ये भी नोट कर लीजिए, क्या होता है? एक सरल रेखा होता है। चित्र 13.8 में दर्शाए गए ग्राफ के प्रकार को स्तंभा ग्राफ कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? स्तंभा ग्राफ कहते हैं। इस तरह स्तंभ की तरह बना हुआ है ना, इसीलिए इसे स्तंभा ग्राफ कहेंगे। अब दूसरा है ग्राफीय निरूपण का अन्य प्रकार वृत्ता, ये वृत्त के जैसे है ना, गोला है, वृत्ता रेख या पाई चित्र कहते हैं, इसे पाई या वृत्ता रेख के नाम से जानते हैं। और चित्र 13.10 ये है आपका, में दर्शाया गया ग्राफ रेखा ग्राफ का उदाहरण है। ये किसका एक रेखा यानी एक लकीर जैसा खींचा हुआ है, तो ये एक रेखा ग्राफ है। दूरी समय ग्राफ को सामान्यतः रेखा ग्राफ द्वारा निरूपित किया जाता है। किससे निरूपित किया जाता है? सामान्यतः उसे रेखा ग्राफ द्वारा निरूपित किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं क्या हेडिंग है। ये देखा जाए तो ग्राफ बनने के चरण है, इसे भी देख लीजिए, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा।
एक, दो अक्षों को निरूपित करने के लिए दो लंबवत रेखाएं खींचिए तथा चित्र तेरह दशमलव ग्यारह में, जैसे हमने दिखाया है तेरह दशमलव ग्यारह आप देखेंगे ये पहला वाला है, ये ग्राफ लिया है, इसमें तेरह दशमलव ग्यारह में ग्राफ पेपर में देखा जाए तो क्या लिखा गया है, तेरह दर्शाए गए अनुसार उन पर ओ एक्स तथा ओ वाई अंकित कीजिए। ओ एक्स और ओ वाई, ये देखिए ओ आपका ओ एक्स हो गया, ये आपका ओ एक्स और ओ वाई दर्शाना है, इसी को इस्तेमाल करेंगे, वो अंकित कीजिए। दो में क्या करना है, यह निश्चित कीजिए कि एक्स अक्ष के अनुदिश किसी राशि को दर्शाना है तथा वाई अक्ष के अनुदिश किसे दर्शाना है, यानी एक्स के के जगह किसको दर्शाना है और वाई के जगह किसे दर्शाना है, ये पहले निश्चित कर लीजिए। एक्स के अनुदिश समय तथा वाई के अनुदिश दूरी दर्शाइए। अब देखा जाए तो इन्होंने एक्स के अनुदिश क्या दर्शाया है, तो आपका देख लीजिए क्या लिखा गया है, समय दर्शाया गया है। एक्स के अनुदिश आपका समय दर्शाया गया, वाई के अनुदिश आपका दूरी को, एक्स के अनुदिश क्या हो गया आपका समय, वाई के अनुदिश आपका क्या हो गया, दूरी हो गया। लिखा भी गया है समय और दूरी, यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये हो गया आपका दूरी और ये हो गया समय, इसी को दर्शाने के लिए बताया गया है और इसे आराम से कर भी सकते हैं। आगे हम पढ़ लेते हैं, यहाँ समझा देते हैं आपको, क्लियर हो जाएगा। तो ये एक हमने ग्राफ ले लिया है, ठीक है। ग्राफ में सबसे पहले ओ लिख दिया, वाई लिख दिया और यहाँ पे एक्स लिख दिया, तो ओ एक्स हो गया और ओ वाई हो गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, कोई एक ग्राफ हमारे पास बना हुआ रहता है, ये कभी कभी दे देता है क्वेश्चन में, तो ग्राफ बनाने के लिए भी दे देता है आपको, इसी में से पूछ लेगा कितनी दूरी कितने मिनट में कितने किलोमीटर पहुंचा है, ये पूछा जाता है। तो देखा जाए तो जीरो से स्टार्ट करते हैं, जीरो समय रहता है, जीरो दूरी होता है, चाहे जीरो दूरी हो सकता है, समय कुछ भी रखा जा सकता है कि बारह बजे से चला, पंद्रह बजे से चला, जितने बजे से चला उतना समय लिख सकते हैं। तो उसके बाद इसको बना सकते हैं, तो समय जीरो समय में जीरो दूरी। अब एक मिनट में एक किलोमीटर, तो वो उन्होंने समय क्या लिखा, एक एक मिनट में एक किलोमीटर। फिर क्या लिखा, दो मिनट में दो किलोमीटर, तो ये हो गया दो मिनट में दो किलोमीटर, ये देखिए बिंदु दर्शाया। फिर तीन किलोमीटर में तीन तीन मिनट में तीन किलोमीटर, फिर चार मिनट में चार किलोमीटर, फिर पांच किलोमीटर में पांच किलोमीटर, तो वही दर्शाया गया आपका पूरा, इसी को दर्शाने के लिए यहाँ सिखाया जाएगा। और यहाँ पे आपका लिखा गया था एक्स अक्ष के अनुदिश समय तथा वाई अक्ष के अनुदिश दूरी दर्शाइए। ग्राफ पर दूरी को निरूपित करने के लिए कोई पैमाना चुनिए तथा समय के निरूपण के लिए कोई अन्य पैमाना चुनिए। अब दोनों के लिए एक एक पैमाना चुनना होगा, ताकि पूरा तो एक किलोमीटर हम दर्शा नहीं सकते, वो कितना सेंटीमीटर को कितना किलोमीटर या आ, कितना सेंटीमीटर में कितना समय आता है, इसको एक सोच लीजिए कोई पैमाना, जैसे मैं इसमें लिखा गया होगा।
कोई अन्य पैमाना चुनिए। कार की गति के लिए ये पैमाने इस प्रकार हो सकते हैं, जैसे में एक मिनट बराबर एक सेंटीमीटर, एक किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर। देखिए यहाँ लिखा गया है वही चीज हमने बताया, एक मिनट बराबर एक सेंटीमीटर, एक किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर के ये आप लिख सकते हैं। चौथा है, चुने गए पैमाने के अनुसार समय तथा दूरी के मानों को अपने अक्ष अक्षों पर अंकित कीजिए। उसके बाद अक्ष पे अंकित किया, जैसे हमने दिखाया कि एक, एक किलोमीटर में एक मिनट गया है वो। कार की गति के लिए समय को एक्स अक्ष पर मूल बिंदु एक मिनट दो मिनट द्वारा अंकित कीजिए। इसी प्रकार दूरी एक किलोमीटर दो किलोमीटर वाई अक्ष पर अंकित कीजिए तेरह पॉइंट बारह के अनुसार। अब पांचवा, अब आपको दूरी तथा समय के मानों के प्रत्येक समुच्चय को ग्राफ पेपर पर निरूपित करने के लिए उस बिंदु को अंकित करने हैं। सारणी तेरह पॉइंट सिक्स के क्रम संख्या एक के प्रेक्षण में यह दर्शाया गया है कि जीरो मिनट पर चली गई दूरी भी शून्य है। इसी तरह आगे के बिंदु पर दर्शाए गए चित्र तेरह पॉइंट बारह में दर्शाए गए अनुसार इन बिंदुओं को मिलाइए। बिंदुओं को मिलाने पर एक सरल रेखा प्राप्त होती है। यह कार की गति दूरी समय ग्राफ है। यह कार की गति क्या हो गया, दूरी समय ग्राफ है। ये दूरी समय ग्राफ का उदाहरण है और ये सरल रेखा में जा रही है, यानी एक नियत समय में गाड़ी आपकी चली है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगला आपका पिक्चर है, उसके बाद कुछ मेन पॉइंट है, उसके बाद ये लेसन समाप्त हो जाएगा। ये देखिए, यात्रा के विभिन्न समयों पर पथ मापी के पाठ्यांक। ये हमेशा CTET में पूछा जाता है, एक प्रश्न है, पूछा क्या जाता है कि इस तरह का पाठ्यांक आपको दे देगा, ठीक है। अब पाठ्यांक दे देने के बाद वो कहता है कि आठ बजे से कोई गाड़ी चलती है और आठ तीस बजे आठ आठ बजे कोई गाड़ी स्टार्ट होती है और आठ तीस बजे आपका इतना किलोमीटर, चालीस से इतना किलोमीटर चली जाती है, नौ से इतना बजे इतना किलोमीटर चली जाती है, फिर नौ तीस से इतना बजे इतना किलोमीटर चली जाती है, ये दे देता है। तो ये आपको अगर निकाल लेंगे तो आराम से आप किसी प्रश्न का उत्तर दे देंगे। जैसे अगर स्टार्ट होती है आठ बजे और दूरी पथमापी का पाठ्यांक अगर छत्तीस हजार पाँच सौ चालीस है तो वो जीरो किलोमीटर से स्टार्ट होता है, फिर बीस किलोमीटर चलता है। आप चालीस में से ये घटा लीजिए, चालीस पचास साठ बीस मिनट में बीस किलोमीटर गया, फिर इसमें कितना किलोमीटर गया चालीस, फिर इसमें कितना गया तो साठ, फिर इसमें कितना गया तो घटा के देख लीजिए, ये कितना है आपका तीन हजार छत्तीस सौ छत्तीस हजार छः सौ है, नीचे क्या है छत्तीस हजार छः सौ बीस है, दोनों को घटाएंगे कितना आएगा अस्सी किलोमीटर आएगा। तो वही चीज लिखा गया। और फिर इसमें ये भी घटा लीजिए, आठ बजे से चला है आठ तीस में पहुंचा है, आठ तीस के बाद नौ बजे पहुंचा है, यानी ये समय कितना आधा आधा घंटा का अंतर है। उसके बाद इसको हम लोग दर्शाएंगे तो पहला जो चला आठ बजे से लेके आठ तीस तक चला, दूसरा जो चला आठ तीस से नौ बजे तक चला। फिर इसको लेके आप एक ग्राफ के अनुसार बांटा बांट सकते हैं। तो यही चीज़ यहाँ दर्शाया गया है, इसे आप बनाने की कोशिश कीजिएगा घर पे बैठ के कभी, तो आराम से बन जाएगा। ये आपका हो गया आठ तीस में बीस किलोमीटर, नौ बजे आपका चालीस किलोमीटर, और नौ तीस में कितना चला साठ किलोमीटर, फिर दस बजे कितना चला तो ये आपका अस्सी किलोमीटर में भी लिखा होगा, देख लीजिए अस्सी किलोमीटर। तो इस तरीके से चला, फिर ये एक सरल रेखा बना देती है, तो सरल रेखा को यहाँ दर्शा दिया गया। तो ये भी पूछा जा सकता है ग्राफ द्वारा कि कौन सा इसमें सही होगा, तो इसे जरूर एक बार समझ लीजिएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट पे। ग्राफ खींचने के लिए पैमाने का चयन करते समय कुछ बातों को ध्यान रखना चाहिए। कौन कौन से बातों का? पहला, प्रत्येक राशि के अधिकतम और न्यूनतम मानों के बीच अंतर, कितना अधिकतम और न्यूनतम राशि है उन दोनों मानों के बीच में कितना अंतर हो रहा है। जैसे हमने देखा कि एक एक किलोमीटर का है कि एक एक मिनट का जो भी है वो आप देख लेंगे। प्रत्येक राशि के मध्यवर्ती मान, ताकि उन मानों को ग्राफ पर चुने हुए पैमानों के आधार पर अंकित करना सुविधाजनक हो। तथा लास्ट है, जिस पेपर पर ग्राफ खींचना है उसके अधिकतम भाग का उपयोग करना। तो ये तो भाई नॉर्मल सा है, तो ये तीनों याद रखिएगा, पूछा जा सकता है तो इसे तीनों को टिक करना होगा। अब यहाँ पे आपके प्रश्न शुरू हो जाते हैं, जो हम चाहेंगे कि आप कमेंट बॉक्स में इन प्रश्नों का उत्तर जरूर दें। किसमें कौन सा गति है ये सारी चीज लिखने हैं, कौन सा सही है और निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है ये भी आपको टिक करना है। तो ये चीज तो बताया है हमने, चाल बराबर दूरी बट्टे समय होता है तो दो नंबर सही हो जाएगा, ये आपको करना चाहिए, हम क्यों बताएं। मूल मात्रक क्या है वो आपको लिखना है, मीटर बाई सेकंड होता है क्या होता है वो आप देख लीजिएगा। और ये भी हमने एक प्रश्न रखा है, ट्रक की गति को दर्शाता है, वो कौन है जो नियत गति से ट्रक की गति को दर्शाएगा। ग्राफों में से कौन सा ट्रक की गति को दर्शाता है जिसमें उसकी चाल नियत नहीं है, जिसमें उसकी चाल क्या है, नियत नहीं है, याद रखिए नियत नहीं है, तो ये हो जाएगा तीन नंबर, नियत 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 होता है सीधी रेखा हो जाता है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। अब हम अगले दिन नेक्स्ट लेसन को पढ़ेंगे, आपका विद्युत धारा और उसके प्रभाव को। अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और भी दोस्तों के बीच जरूर लेकर जाएंगे ताकि बताएंगे कि एनसीईआरटी यहाँ चल रहा है। और ये आपका हर जगह काम आता है, KVS हो और सिविल सर्विसेज की सहायता कर रहे हैं। इस तरीके से अगर आप पढ़े होंगे तो कंसेप्ट क्लियर होगा, बहुत सारी चीज़ें देखने और सुनने को मिलेंगे। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।